नमस्कार दोस्तों, टेक्निकल अम्रित आपके अपने चलनल में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है। दोस्तों, तीन अप्रेल शुक्रबार कुमाननी या पधानमांत्री सिरी नरंदर मोधी जी न समस्त देशवास्यों को संभुचित करते हुए एक संदिश दिया था। कि पांच अप्रेल रहिवार को रात नौ बजे नौ बजे से लिखे नौ मिनाट तक अपने अपने घरों के बाहर बालकोनी में दिपक मामबती मोबाई की टॉट्च बाट टॉट्च जलाया है। जिस पर बहुत से दिशवास्यों ने अपने अपनी प्रतिक्रिया थी। उन्होंने ऐसा क्यों कहा आएज जानते हैं जोतिश का नुसार उसका क्या महत्वा है। इसकी पूरी कहानी दॉट्टर जयमादान के जुबानी। नमशकार, मुझे उमीद है आप अपने घर में बहुत हैपिली और बहुत सेफली रह रह रहे हैं। पूरी प्रिकॉशन लेकर रह रहे हैं। मैं दॉट्टर जयमादान। जब सुबहे हमारे देश के प्रधान मंत्री मोधी ने अपने भाषन में कहां कि हमें 5 अप्रिल को यानि की 5 तारिक को रात को 9 बजे 9 मिनिट के लिए दिया जलान है। तो जब मार्स आप स्ट्रॉंग करते हैं तो आपकी विल पावर स्टॉंग होती है। आपके अंदर छीजों को लड़ने की शमता आती है। यह आपके अंदर इम्म्यूनिटी को स्टॉंग करता है। आपकी ओवरल ताकत को बढ़ाता है। एक हिम्मत देता है। एक कारेज देता है यह प्लानेट। और पांच तारीख को चंदरमा जो है यह लियो में हैं यानि कि सिंह राशी में है। सिंह राशी यानि कि सूर्य की डाशी। सूर्य मतलब की रोशनी। तो जब आप रोशनी जलाएंगे तो चंदरमा को भी ताकत मिलेगी। यानि कि आपके मन को ताकत मिलेगी, आपके मन को नहीं हमारे देश को भी ताकत मिलेगी, और एक बात, यह जो काल सर्फ योग की situation बन रही है, जिसकी वज़े से लोग rebel हो रहे हैं, कोई meetings में जा रहा है, कोई घर चोड़ कर भाग रहा है, कोई doctors को पत्थर मार रहा है, यह इस situation को control करने में भी मदद करेगा, more than that, you have to understand कि अगर आप दिया जलाते हैं नौ मिनिट के लिए और उस समय आप मंत्रों का जाप करते हैं, तो इससे sound energy भी create होगी, light and sound, when combined together, it is an amazing combination, आप दिया याँ कैंडल ही जलाएं, I would suggest कि आप बहुत जादा electronic light का प्रयोग ना करें, क्योंकि electronics भी राहू को reflect करता है, और हमें राहू के energy को ही इस समय कम करना है, यानि कि अंदकार को कम करना है, तो जब आप दिया जलाएं, वो mustard oil का होगा तो बहुत अच्छा है, यह आपकी health के लिए अच्छा है, अगर आप घी का दिया जलाते हैं, तो उसमें आप थोड़ा सा कपूर जरूर डालिए, अगर आप तिल के तेल का दिया जलाते हैं, तो उसमें आप एक long डाल सकते हैं, ताकि आप saturn, यानि कि जो disease fell rise की energy को control कर सकें, तूसरी चीज, अगर आप candle जलाते हैं, तो आप उसमें कुछ दाने बाढ़ ले, यानि कि जो और के डाल दीजे, ताकि राहू के impact को कम किया दाजल के, अगर हम सब देशवासी ये सब मिल के करेंगे, क्यूंकि पांच तारिक को नौ बजए, जो situation transit की होगी, क्यूंकि उसमें लिब्रा Ascendant होगा, तो राहू 9th house में होगा, लिब्रा Ascendant के, तो जब आप सब दिया, हम सब दिया जलाएंगे, या कैंडल जलाएंगे, जो कुछ भी आप comfortably जलाना जाते हैं, तो 9th house उस समय ब्रहमान में active होगा, जिससे सारे डर खतम होगी, एक fighting spirit होगी, और यही नहीं, हमें एक उपर से, ब्रहमान से भी मदद मिलेगी to fight this action, it is a beautiful initiative, we must do it, देखे, जब आप बिमार होते हैं, तो आप क्या कहते हैं, कि मुझे कुद्रत ने पांच दिन के लिए viral fever बुखार दे दिया है, मैं तो बुखार में ही रहने वाला हूँ, मुझे इससे fight नहीं करना, हम ऐसा नहीं करते हैं, we take precautions, we visit a doctor and we take medicines, जो पांच दिन के viral fever को तोड सके, आप परसितमोल लेते हैं, क्रोसल लेते हैं और बार बार लेते हैं, ठीक इसी तरह से astrology भी काम करती है, it guides you, it predicts for you, and it also gives you remedy, it is a beautiful remedy, we must do it all together, let's combine and utilize this strength, not to create any superstition, but to create strength amongst ourselves, I hope हम सब मिलके, खुबसूरती से हर एक जना इंडिविजवली, अपने अंदर के अंदकार को भी खत्म करेगा, और बाह हैं तो दोस्तों कैसे लेगी आपको यह जान करे, अगर आपको जान करे, अची लगी तो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा करें, हर हिंदूस्तानी घर तक परियास मेरे साहता करें, और चनलो को अगर नहे हैं, तो लाल बटन को दबाके और सब्स्ट्राइब कर नाना के दन्यवाद दोस्तों जै हिंदी जै भारत